365 News आपकी ख़बर आप तक 365 दिन आपके साथ इस वक्त की बड़ी ख़बर यह है कि एक दर्दनाक दुरघटना में करीबन चार लोगों की जाने चली गई है घटना है हाजारी बाग के चरही की वहाँ पर एक अनियंतरित माल वाहक वाहन खड़े दुकान के पास जाकर पल्टी कर गया जिसमें कुछ लोगों के दब जाने की बात सामने आ रही है बताया जा रहा है कि चार लोग करीबन उसमें दबे हैं और उन लोगों की मौत हो गई है यह काफी दुखद और दर्दनाग घटना है सुबह सुबह हजारी बाग के चैरी थाना शेतर के घातो मोड पर एक अनियंतरित माल वाहक वाहन ने कई लोगों को अपनी चपेत में ले लिया आपको बता दे कि वाहन के चालक एवं खलासी को इलाज हेतु सदर अस्पताल हजारी बाग भीजा गया है जिसमें चालक की हालत अत्यांत गंभीर बताई जाती है वह वाहन के नीचे कम से कम चार लोगों के दबे होनी के आशंगा बताई जा रही है जिनकी मिर्टू हो गई है इस्थान ये लोगों के अनुसार दुकान के बाहर कई लोग खड़े थे और एकाएक अनियंतरित वाहन की चपेत में वह सभी आ गये लोग को अंदाजा है कि चार लोग दबे हुए हैं उनकी मौत हो चुकी है लेकिन उससे जादा भी होने से गुरेज नहीं किया जा सकता ततकाल पुलिस क्रीन की मदद से गाड़ी को साइड करने में लगी है ताकि दबे वे लोगों को बाहर निकाला जा सके आपको बता दे कि वहां हजारी बाग की ओर से राशी की ओर जा रहा था इसी दोरान यह घटना घटी है खबर 365 निउस के लिए हजारी बाग से रवी शर्मा की रिपोर्ट